भाइयों, शुरू करते हैं Animetime का नाम लेकर। और जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि इधर लिंग किंगजू को जेनिथ पैलेस का हल्का सा पावर फील हो जाता है। इसकी टीचर मर चुकी थी, अब ये पैलेस को चीरते हुए ऊपर की तरफ निकलती है, क्योंकि इसका जो ट्रेनिंग था वो अंडरग्राउंड में चल रहा था। और हाँ, जिन्होंने भी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है याद से कर दें। अब आगे तो इधर सूरवो को दिखाया जाता है, ये अपने तलवार को लेकर तो खड़ी थी, पर इस पर 10 से 12 लोग युवान गेट के जो टॉप डिसाइपल्स थे वो अटैक कर रहे थे। इसकी भी हालत अब काफी खराब थी और लगातार बैटल करने के कारण ये भी थक चुकी थी। हालांकि ये थकी हुई थी, फिर भी गिव अप करने के मूड में नहीं थी। युवान गेट वालों को काफी मजा आ रहा था सुप्रीम प्योरिटी पैलेस के लोगों को मारकर। सूरवो के पीछे से एक आवाज आती कि जूनियर सिस्टर सावधान रहिए। ये देखती है उस डायरेक्शन में इसके तरफ एक के बाद एक कई सारे युवान पावर वाले अटैक बढ़ रहे थे और इन सभी का ऑरा सूरवो से बिल्कुल भी कमजोर नहीं था। ये तीन लोग थे जिन्होंने सूरवो के भागने के रास्ते भी ब्लॉक कर दिए थे। अब इन तीनों का अटैक जैसे इसको हिट करने वाला था, तब ये ग्रीन लाइट ऑरा प्रकट होती है और ये तीनों बंदे युवान गेट पूरी तरह से जल के खत्म हो जाते हैं। और ये ग्रीन ऑरा यहीं पर नहीं रुकती है, जो पीछे भी युवान गेट के डिसाइपल्स थे एक के बाद एक ये खून वाले धुंध में बदलते जाते हैं। बाकी डिसाइपल्स प्योरिटी पैलेस के देखते हैं उस तरफ जहां से ग्रीन ऑरा आई थी, देखते इन्हें पहचान जाते। ये थी इनकी सीनियर सिस्टर किंगजू। वैसे गाइज मैं अपनी पसंद बता दूं तो मुझे हुआन वान ज़्यादा पसंद है, क्योंकि लिंगडोंग के साथ जो इसका रिलेशन है वो शुरुआती लेवल से बिल्ड हुआ था, और वहीं किंगजू के साथ लिंगडोंग का रिलेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था शुरू से ही। जैसे कि btth में जूनियर के साथ अपना जायोयान का रिलेशन रहता है, यानी एक साथ धीरे धीरे वो डेवलप होता है। खैर आगे बढ़ते हैं। सूर वो देखती है व्हाइट क्लॉथ लेडी की तरफ, जो कि इस समय चेहरे पर एक नकाब पहने हुए थी और इस लड़की यानी किंगजू की आंखों में एक अलग ही किलिंग इंटेंट था। किंगजू कहती है बाकी सभी जो इसकी जूनियर सिस्टर्स थी कि तुम लोगों ने काफी मेहनत कर लिया, अब मुझे संभालने दो। सूरवो भी इससे कहती कि सीनियर सिस्टर प्योरिटी पैलेस को प्रोटेक्ट करना हमारी ड्यूटी है, तो इसमें कोई हम पर प्रेशर नहीं है। अब इसके बाद किंगजू की नज़र आसमान में जाती है, जहां पर कई सारे ब्लैक क्लाउड्स दिख रहे थे और वहां पर इसे एक एल्डरली फिगर दिखते हैं जिनके बॉडी से खतरनाक लेवल का प्रेशर निकल रहा था। अब ये एल्डर भी कहता है चलो finally nine supreme purity palace से कोई ढंग का तो बाहर निकला। युवान गेट के ये फर्स्ट एल्डर थे। किंगजू इनकी तरफ देखती और कहती क्या तुम वही हो जिसने मेरी टीचर को इंजर्ड किया था? और इस समय किंगजू के बॉडी से एक अलग ही लेवल का ऑरा निकल रहा था, ऐसा ऑरा जो कि समसारा लेवल पर तो था, पर शायद इसमें एक डिवाइन टच था। फर्स्ट एल्डर भी अब किंगजू की तरफ देखते हैं और एक कोल्ड स्माइल देते हैं और इससे कहते हैं लगता है तुम्हारी पैलेस मास्टर ने अपने पूरे युवान पावर मरने से पहले तुम्हें दे दी है, तुम सच में काफी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, नहीं तो इनहेरिटेंस हासिल करना उसमें 90% लोग फेल हो जाते हैं, पर तुमने इस पावर को प्राप्त कर लिया है। युवान गेट के एल्डर फर्स्ट एल्डर के आदेश पे जो एल्डर बढ़ते हैं इनका भी स्ट्रेंथ समसारा लेवल पर ही था और ये जाओ कोई से भी जिसे लिंगडोंग ने मारा था उससे स्ट्रॉन्गर ही थे। अब ये एल्डर किंगजू से कहते हैं कि तुम्हें सरेंडर कर देना चाहिए। ये कुछ बोलती नहीं है, अपने तलवार को लेकर सीधा इनकी तरफ बढ़ती है और उसके तलवार में से एक ग्रीन लाइट बाहर निकलती और सीधा स्पेस को चीरते हुए इस एल्डर की तरफ बढ़ती है। फर्स्ट एल्डर जब इस सीन को देखते हैं तो वो चिल्लाते हैं और वो जो एल्डर जो किंगजू से फाइट करने के लिए आया था वो तुरंत ही अपनी बॉडी के आसपास एक युवान पावर का डिफेंसिव वॉल बना लेता है। पर इनका डिफेंस तुरंत ही जैसे ग्रीन लाइट इससे टकराता है, इसमें क्रैक आने लगते हैं और ग्रीन लाइट इनकी बॉडी को भेद देती है और ये भी एक धुंध में बदल जाते हैं। लोग हैरान थे यहाँ पर। किंगजू ने समसारा लेवल के बंदे को बस एक अटैक से पूरी तरह से खत्म कर दिया था, पर इनकी युवान स्पिरिट बची हुई थी। तो ये किंगजू को थोड़ा गाली देते हैं और कहते तुमने मेरी बॉडी डिस्ट्रॉय कर दिया, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। फर्स्ट एल्डर इस युवान स्पिरिट को रख लेते हैं। उसके बाद ये किंगजू की तरफ बढ़ते हैं। किंगजू भी इसने जो ये अटैक यूज किया शायद इसमें इसका काफी पावर लगा था, तो इसका चेहरा भी थोड़ा सा पेल पड़ चुका था। फर्स्ट एल्डर कहते हैं तुम सच में आउटस्टैंडिंग डिसाइपल हो आज तक की नाइन सुप्रीम प्योरिटी पैलेस की, पर अकेले कैसे बचा पाओगी? और ये कहते शायद तुम अपने टीचर से भी ज्यादा टैलेंटेड हो। अब ये अपने बाकी डिसाइपल्स को आदेश देते हैं कि पूरे प्योरिटी पैलेस को खून से सान दो। डिसाइपल्स अब आगे बढ़ते हैं। सूर वो तैयार थी फाइट करने के लिए और बाकी भी डिसाइपल्स, पर किंगजू इसे रोकती है और ये कहती है कि बाकी डिसाइपल्स को लो और पीछे से निकल जाओ। सूरू समझ जाती है कि ये आप क्या कह रही हैं, आप अकेले फाइट करोगे हम भाग जाएं। ये कहती है कि हम मरने से नहीं डरते हैं, पर सूरू को किंगजू समझाते हैं कि तुम सभी मर ही जाओगे तो प्योरिटी पैलेस का बचेगा फिर क्या, और मास्टर ने मुझे ये ऑर्डर दिया था और मैं अब यहाँ की नई पैलेस मास्टर बन चुकी हूँ, तो तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी। प्योरिटी पैलेस के डिसाइपल्स रोते हैं, पर अब ये यहाँ से भागने लगते हैं इनके कहने पर। किंगजू भी रो रही थी, पर नकाब के अंदर इसके आंसू जा रहे थे। उसके बाद ये फर्स्ट एल्डर की तरफ देख और कहती है मैं मर जाऊं तो क्या, पर बाकी लोग नहीं मर सकते, सेक्ट मेरा नहीं खत्म हो सकता। पर युवान गेट के जो एल्डर थे वो कहते कोई भी नहीं भागेगा, सबको मार दो। ये सभी डिसाइपल्स आगे बढ़ रहे थे, पर इनके बीच में किंगजू खड़ी थी और ये एक अपना सीक्रेट टेक्निक यूज करती, green lotus thousand world art, और आसमान में हजार से ज्यादा तलवार बनाकर ये जितने भी युवान गेट के डिसाइपल्स उन पर ये अटैक कर देती है। एक के बाद एक कई सारे युवान गेट के डिसाइपल्स को ये अपने सिंगल अटैक में मार देती है, पर वो फर्स्ट एल्डर को इससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा। फर्स्ट एल्डर अब चैंगपू, वांगसू और सूली, ये तीन इनके बंदे थे शायद, इनसे कहते हैं कि इस लड़की से अच्छे से फाइट करना, जैसे अभी वो एल्डर हमारा मर गया जूलिंग, उसके जैसा कोई हरकत मत करना, इस लड़की का पावर थोड़ा मिस्टीरियस है। तीनों एक साथ मूव करते हैं और किंगजू को घेर लेते हैं और जो बचे कुछ डिसाइपल्स थे इस मौके का फायदा उठाकर प्योरिटी पैलेस के भाग रहे डिसाइपल्स पर अटैक कर देते हैं। किंगजू ये देखती, ये सोचती कि यहाँ से निकलूं और अपने डिसाइपल्स को बचाऊं, पर ये तीनों एल्डर्स इसको घेर चुके थे। तीनों अपने अपने तरफ से तीन टाइटैनिक फिंगर्स अटैक किंगजू की तरफ बढ़ा देते हैं। किंगजू इन तीनों अटैक को देखती है और उसके बाद फिर से इसके तलवार में से और बॉडी में से वो ग्रीन ऑरा मर्ज होने लगती है। इसके हेड के ऊपर अब एक ग्रीन लोटस बन जाता है। ग्रीन लोटस ये काफी तेजी से रिवॉल्व कर रहा था और इसके अंदर जो पंखुड़ियां होती वो इन तीनों एल्डर्स के वो जो अटैक थे उनकी तरफ बढ़ते हैं और इनका अटैक डिसॉल्व हो जाता है। तीनों एल्डर्स हैरान थे क्योंकि किंगजू का जो ऑरा था वो समसारा लेवल पर ही था, पर इसके अटैक कुछ ज्यादा ही पावरफुल थे। तीनों एल्डर्स खुद को शांत करें और अपने तलवार से great yuan heaven slash attack इसकी तरफ बढ़ा देते हैं और जो ग्रीन लोटस इन तीनों का अटैक उसी की तरफ बढ़ता है।
अब इन तीनों का अटैक पावरफुल तो था, तो ये ग्रीन लोटस एक्सप्लोड कर जाता है और इसमें से निकलने वाली जो ग्रीन लाइट इन तीनों की तरफ बढ़ती है। तीनों एल्डर समझ जाते कुछ तो गड़बड़ है। अब इनके भी बॉडी से ब्लैक लाइट बाहर निकलने लगती है, जो कि एक एविल ऑरा थी, पर इस समय तक शायद थोड़ा लेट हो चुका था। ये जो लड़की थी किंगजू, इसके हाथ में जो इसका स्वॉर्ड था, इसको लेकर ये इतना तेजी से बढ़ती इन तीनों के सामने प्रकट होती है और एक के बाद एक इन तीनों का गर्दन उड़ा देती है। एक क्षण में तीन बंदे जो कि समसारा लेवल पर थे, उन्हें किंगजू ने हरा दिया था और इस बार इसने इनके युवान स्पिरिट को भी नहीं छोड़ा। पर इस समय किंगजू भी हल्का सा कराहती है, इसके शोल्डर पर ब्लैक हैंड टाइप कुछ मार्क आ जाते हैं। फिलहाल ये इन्हें इग्नोर करती है। उसके बाद इसकी नजर फर्स्ट एल्डर पर जाती है। उससे जो निकलने वाला औरत था, इससे देखकर ये भी थोड़ा सा प्रेशर फील करती है। फर्स्ट एल्डर इसकी तरफ देखकर कहते हैं, इस इतने कम एज में इस लेवल पर पहुंच जाना तुम डिजर्व करती हो पूरे ईस्टर्न जुआन रीजन में नंबर वन जनरेशन कहलाने के। इवन हमारे युवान गेट के थ्री लिटिल किंग्स भी तुम्हारे सामने जोक हैं। किंगजू जब ये सुनती है, नंबर वन यंगस्टर इस जनरेशन में शायद मैं नहीं हूँ, और इस समय इसको किसी एक बंदे का ख्याल आता है जब वो बंदा यूनिक डेविल रीजन तीन सेक्ट मास्टर को अकेले संभाल रहा था, यानी कि लिंगडोंग। अब ये फर्स्ट एल्डर की तरफ देखकर स्माइल कर और कहती, आप शायद रॉन्ग हो, मैं कभी भी नंबर वन नहीं थी, मैं शायद मर जाऊं आज यहाँ पर, लेकिन फ्यूचर में जरूर कोई आएगा और आपका युवान गेट तब खत्म हो जाएगा, तब आपको पता चल जाएगा कि ईस्टर्न जुआन रीजन का नंबर वन बंदा कौन है। अब ये ओल्ड मैन कहता है, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर किंगजू के है इस बात से मैं भी थोड़ा सा इमोशनल हो गया था। अब इस एल्डर का नाम लू फैंग था। ये आगे बढ़ता है, इसके प्रेशर से किंगजू भी थोड़ा सा ट्रेम्बल कर जाती है। ये अपने डिसाइपल्स की तरफ देखती है जो थोड़े दूर भाग चुके थे। अब ये अपनी तलवार को लेकर लू फैंग की तरफ बढ़ती है। लू फैंग कहते हैं, मैं समझ रहा हूँ, तुम टेंशन मत लो, तुम्हें मारने के बाद मैं इन सभी को मार दूंगा। किंगजू कुछ कहती नहीं है। इसके बॉडी से ग्रीन ऑरा बाहर निकलती, तलवार में एंटर करती है और लू फैंग पर एक स्लैश अटैक मार देती है। पर इसके अटैक का लू फैंग पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता। इवन वो हल्का सा इंजर्ड भी नहीं होता, क्योंकि लू फैंग की बॉडी से एक एविल ऑरा इस समय बाहर निकल रहा था और लू फैंग तुरंत एक पावरफुल पंच इसकी तरफ मार देता है। और किंगजू के जो हाथ में तलवार था जिसमें ऑरा थी, वो भी इस ऑरा के कारण जो एविल ऑरा आ रही थी वो अपने आप सप्रेस हो जाता है। पर फिर भी किंगजू अपने तलवार से लू फैंग के दो उंगलियां काट देती है और इस तलवार ये लू फैंग के हार्ट की तरफ एम कर, पर जो लू फैंग का अटैक था जिसमें डेविल की मिक्स था, किंगजू की बॉडी पर आकर टकरा जाता है। किंगजू काफी दूर जाके गिरती है और खून की उल्टी इसकी शुरू हो जाती है। किंगजू का भी जो तलवार था लू फैंग के हार्ट को हल्का सा टच कर गया था। प्यूरिटी पैलेस के जो डिसाइपल्स देखते हैं किंगजू को गिरे हुए जो कि भाग रहे थे, ये भी रुक जाते हैं। इधर लू फैंग इसको और गुस्सा आ रहा था क्योंकि इसकी दो उंगलियां कट गई थी और हार्ट में भी हल्का सा होल हो चुका था। अब ये डेविल ऑरा को यूज करके एक डेविल नाइफ बना और स्पेस को चीरते हुए किंगजू जहां पर गिरी थी उसकी तरफ बढ़ने लगता है। किंगजू भी अब हेल्पलेस फील कर रही थी, शायद अब ये हार चुकी थी और आज यही इसका अंत था। सूर वो दूर से देखती है और कहती है, सीनियर सिस्टर, ये भी कोशिश करना चाहती थी इसे बचाने के लिए, पर ये भी खुद कमजोर हो चुकी थी। सभी यहाँ पर उदास हो चुके थे, पर अचानक से यहाँ पर एक हवा टाइप कुछ चलता है और एक बंदा किंगजू के सामने प्रकट होता है और वो जो नाइफ लेकर एल्डर बढ़ रहे थे उन पर एक पंच मारता है। एल्डर थोड़े दूर जाके गिरते हैं। पहले तो इनको लग रहा था मतलब बहुत सारे डिसाइपल्स ये अपनी आंखें बंद कर चुके थे पर ये जब देखते हैं उस जगह पर कि किंगजू को कुछ हुआ नहीं है, सूरुओ जो कि अपना चेहरा नीचे झुका चुकी थी उस बंदे की तरफ देखती है जो कि किंगजू के आगे खड़ा था, और ये भी थोड़ा इमोशनल हो जाती है कि बिग ब्रदर लिंगडोंग फाइनली आप आ गए। किंगजू जो कि अपनी आंखें बंद कर चुकी थी, जब ये नाम सुनती है लिंगडोंग तो ये भी अपनी आंखें खोल लेती है। इसके भी होठों से अभी खून आ रहे थे, हल्का सा इसका भी दिल फ्लक्चुएट करता है। लिंगडोंग हल्का सा अपना मुंडी टेढ़ा करता है और इसकी तरफ देखकर कहता है, मेरे रहते हुए कोई तुम्हें हर्ट नहीं कर सकता। किंगजू के भी आंखों में पहली बार आंसू आ चुके थे। लिंगडोंग देखता किंगजू भी थोड़ी आइसी नेचर की थी पर हुआन वन इतना नहीं। लिंगडोंग इसके पास आता है। किंगजू वैसे भी इस समय थोड़ी वीक थी तो इसे समझ में नहीं आता ये बंदा करना क्या चाहता है। लिंगडोंग हल्का सा झुकता है और इसे उठा लेता है दोनों हाथों में। किंगजू को समझ में नहीं आ रहा था ये क्या चल रहा है। अब ये थोड़ा स्ट्रगल करने लगती है जब इसे समझ में आता है तो। लिंगडोंग इसे कहता है स्ट्रगल करना बंद करो। किंगजू अब इसकी आंखों में देखती है, ये बंदा पहले से भी काफी ज्यादा मैच्योर लग रहा था। किंगजू सोचती यार ये इतना ज्यादा इसको हिम्मत होगी कि ये मुझे उठा ले रहा है। उधर पीछे से सूरवो चिल्लाते हुए आ रही थी, big brother Lingdong, big brother Lingdong. Lingdong भी सूरुओ के पास आता है किंगजू को लेकर और उसके बाद थोड़ा दूर आके इसके पास ही रख देता है और सूरुओ के सर को हल्का सा एक थपथपी देता है। ये काफी खुश हो जाती है। किंगजू इस समय ये नकाब तो पहनी थी पर इसका चेहरा ब्लश के मारे थोड़ा लाल हो चुका था। अब यहाँ पर प्योरिटी पैलेस के कई सारे डिसाइपल्स आ चुके थे और ये किंगजू वगैरह से कहते हैं बाकी तुम लोग आप खुद को संभाल, मेरे डाओ सेक्ट के डिसाइपल्स इन युवान गेट को संभाल लेंगे और मैं इस फर्स्ट एल्डर को देखता हूँ। सूरुओ इसे कहती है वो काफी पावरफुल है। लिंगडोंग कहता है तुम टेंशन मत लो। किंगजू भी डाओ सेक्ट के डिसाइपल्स को थैंक यू बोलती है। सूरुओ पहले तो उतना किंगजू के बारे में नहीं जानती कि लिंगडोंग के साथ इसका कुछ रिलेशन, पर इन तीन सालों में इसे भी अब थोड़ा थोड़ा अच्छा खासा मतलब समझ में आ गया था। नहीं तो किंगजू काफी हॉटी नेचर की थी, थोड़ा जीनियस, थोड़ा प्राइडी नेचर की, पर लिंगडोंग के सामने ये भी एकदम नॉर्मल हो जाती थी। इसको अभी भी डाउट्स थे पर थोड़े थोड़े कुछ क्लियरिटी अब आने लगी थी। अब जब किंगजू के शब्द लिंगडोंग सुनता है तो कहता है तुम मुझे डाओ सेक्ट का डिसाइपल क्यों कह रही हो, तुम मेरा नाम तो जानती हो ना। लिंगडोंग समझ रहा थी ये जानबूझकर कह रही है। किंगजू कुछ बोलती नहीं है। किंगजू कभी भी अपना जो रिलेशन था शायद लिंगडोंग के साथ दुनिया को बताना नहीं चाहती थी, क्योंकि इनके बीच में जो शुरुआत हुई थी वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण ही हुई थी। और लिंगडोंग इसमें वापस आता है और किंगजू का जो नकाब उसे निकाल देता है। किंगजू तो डर के मारे अपनी आंखें बंद कर लेती है। अब ये समझ में जब इसको आता है तो लिंगडोंग पे गुस्सा करती है कि तुमने मेरा नकाब क्यों उतारा। और इसे अब ऐसा देखकर प्योरिटी पैलेस के जो भी डिसाइपल्स थे थोड़े से स्टन्ड हो जाते हैं, क्योंकि इनकी जो सीनियर सिस्टर थी काफी कूल थी, पर ये बंदा थोड़ा अलग ही है। इसके सामने ये भी थोड़ा सा इमोशनल टाइप, मतलब इनके भी इमोशन फ्लक्चुएट कर रहे हैं। लिंगडोंग कहता है तुम बिना नकाब के अच्छी दिखती हो और मेरे सामने पर्दा करने की क्या ही जरूरत है। किंगजू कहती है तुम्हें क्या करना है, मैं जैसे भी रहूं। लिंगडोंग हंसता है। अब उसके बाद ये युवान गेट की तरफ देखता है। किंगजू भी समझ रही थी, ये कहती है थोड़ा सावधान रहना, ये लोग थोड़े वियर्ड हैं। लिंगडोंग कहता है मुझे मालूम है। किंगजू को आज तक यही लगता था कि लिंगडोंग इसके वजह से इससे ज्यादा स्ट्रांग बनने के लिए शायद इसको फॉलो करता रहा। अभी तक इसको वो क्लैरिटी आई नहीं थी। अभी इसके अंदर पुरानी कुछ जो यादें थी, ये लिंगडोंग से कैसे मिली थी और ये उसको मारना चाहती थी, ये सब बातें याद आ रही थी। अब लिंगडोंग आसमान में जाता है और लू फैंग की तरफ देखता है। लू फैंग इससे पूछता है तुम कौन हो।
लिंगडोंग कहता है, मैं तुम युवान गेट के कुत्तों को पीटने आया हूँ और एक स्माइल देता है। लू फैंग के बगल में जो दो तीन एल्डर्स बचे होंगे वो कहते हैं शायद ये लिंगडोंग है, डाओ सेक्ट वाला। लू फैंग भी चौंक जाता है कि ये बंदा इतने कम समय में इस लेवल पर पहुंच गया। लू फैंग कहता है तुम अकेले? लिंगडोंग कहता है टेंशन मत लो, वो तुम्हारे तीन कुत्ते जिंदा है ना, जब तक वो नहीं मरेंगे मैं नहीं मर सकता। लू फैंग को गुस्सा आता है। अब ये गुस्से में एक पावरफुल पंच लिंगडोंग की तरफ दे मारता है। तो सॉरी, ये जो अटैक था वो लू फैंग के बाजू वाला एल्डर ने किया था। लिंगडोंग इसके अटैक को इग्नोर मारते थे और लू फैंग की तरफ ये घूर रहा था। अब जैसे ये अटैक इसके करीब आता है, लिंगडोंग अपना एक पाम बढ़ाता है और इस अटैक को डिसॉल्व कर देता है और इसमें इसने डिवोरिंग पावर यूज किया था, तो पूरा वो वायलेंट अटैक एक तरह से ये डिवोर कर गया था। अब लिंगडोंग रुकता नहीं है, ये गायब होता है और उस एल्डर के सामने प्रकट होकर उस एल्डर के हेड को एम कर एक पाम अटैक लॉन्च कर देता है। और इसके एक ही अटैक में वो जो एल्डर थे पहले तो उनकी बॉडी फूलती है और वो एक्सप्लोड कर जाते हैं और जो युवान स्पिरिट बचा भी हुआ था लिंगडोंग उसे भी पकड़ के समाप्त कर देता है। शायद इस घटना को होने में दस सेकंड से भी कम समय लगा होगा। किंगजू वगैरह और भी ज्यादा चौंक जाते कि लिंगडोंग पहले से भी कहीं ज्यादा गुना रूथलेस हो चुका है। प्योरिटी पैलेस के डिसाइपल्स इस फाइट को देखकर इन्हें विश्वास ही नहीं हो रहा था कि जो इनकी सीनियर सिस्टर किंगजू को इनसे फाइट करने में इतना टाइम लग रहा था, वही लिंगडोंग बस अपने एक अटैक में। सूर वो तो हमेशा कि बिग ब्रदर लिंगडोंग काफी पावरफुल है, मैं तो कहती थी ना। अब ये काफी ज्यादा एक्साइटेड थी। किंगजू की आंखों में एक इमोशन था। अब ये फाइनली अपने मनी में बोलती कि ये बंदा मुझसे ऊपर जा चुका है, पर इसको मालूम था इस प्रकार का ट्रेनिंग लिंगडोंग ने काफी कष्ट सहे होंगे। अब इस दौरान एक जेंटल स्माइल भी देती है। सूर वो इसके चेहरे को ही देख रही थी, वो भी चौंक जाती है। लिंगडोंग भी पलट कर इसे स्माइल देता है। अब ये लू फैंग से कहता है तो तुम्हारे वो सेक्ट मास्टर आए नहीं है? लू फैंग कहता है लगता है तुम सच में काफी स्ट्रांग बन चुके हो, ठीक है फिर अब मुझे ही तुम्हें शायद समाप्त करना पड़ेगा। लिंगडोंग कहता है मुझे मालूम है तुम लोगों के पास ईमो है, मैं उनको भी खत्म करूंगा, टेंशन मत लो। लू फैंग चौंक जाता है तुम्हें यूमो के बारे में पता है? लिंगडोंग कहता है मुझे मालूम है कि तुम युवान गेट वालों का स्ट्रेंथ क्यों बढ़ा, ईमो के कारण तुम डेविल सीड यूज करते हो। लू फैंग कहता है मैं तुम्हें जिंदा नहीं रहने दे सकता। ये तुरंत ही great yuan sky cutter attack Lingdong पर यूज करता है। इसमें इसका युवान पावर और प्लस यीमो ऑरा मिक्स था और एक पाम अटैक ये लिंगडोंग की तरफ बढ़ा देता है। पर जैसे इसका अटैक जो कि एक ब्लेड का शेप ले चुका था, ब्लैक कलर का इसमें ग्लो था, लिंगडोंग की तरफ बढ़ता है। अचानक से एक ब्लैक होल प्रकट होता है और इसके इस अटैक को डिवोर कर जाता है। लू फैंग चौंक जाता है और कहता है लगता है तुम्हारे पास डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल है। लिंगडोंग कहता है जरूर। लू फैंग इस समय काफी तेजी से पीछे हटता है क्योंकि लिंगडोंग यहाँ पर हैंड साइन बस अपना मूव किया था और लू फैंग के जो आसपास का स्पेस वहां पर ब्लैक होल बन रहे थे, पर लू फैंग समझ गया था तो ये तुरंत ही पीछे हट गया था। ये चार ब्लैक होल वाली जो टेक्निक थी डिवोरिंग मास्टर से इसने सीखा था। मतलब आप यहाँ पर खड़े हो और आपसे 300 मीटर कोई दूर है या उससे भी ज्यादा, तो बस ये अपना हाथ ऐसे मूव करे और वहां पर तीन चार ब्लैक होल सामने वाले बंदे को एक प्रिजन में कैप्चर कर लेंगे। लू फैंग कहता है ठीक है तुम्हारे पास डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल है तो भी क्या हुआ, मैं तुमसे नहीं डरता हूँ। अब इसके बॉडी पर जो ब्लैकिश ग्लो था और भी ज्यादा बढ़ने लगता है और एक फिस्ट अटैक ये मारता है जिसको ये बोलता है हेवन युवान डेविल फिस्ट। और इस बार इसने ये जो अटैक यूज किया था इसमें इसने अपना पूरा स्ट्रेंथ लिमिट तक पुश करके यूज किया था और जहां से भी ये फिस्ट अटैक आगे बढ़ रहा था वहां का स्पेस डिस्टॉर्टेड हो जा रहा था। सभी लोग अब सोच रहे थे कि लिंगडोंग कैसे इस अटैक को हैंडल करेगा। लिंगडोंग इस अटैक को देखकर अपना राइट आर्म आगे बढ़ाता है और इसके हाथों पर ब्लैक लाइट और लाइटनिंग ग्लो दोनों मिक्स आता है।
इसका जो हाथ था वो लिक्विड में बदलने लगता। इस अटैक को इसने एक बार यूज किया था सेलेस्टियल डेमन मार्टिन ट्राइब के वो जो विलन था हाओ से फाइट करने में, पर उस समय इसका स्ट्रेंथ डेथ स्टेज पर था। पर अब बात कुछ अलग थी और सीधा इस अटैक को बनाने के बाद वो जो फिस्ट अटैक आ रहा था ये उसकी तरफ बढ़ जाता है। इसका बिल्कुल भी इरादा नहीं था कि उस अटैक को ये डॉज करे। ये सीधा लू फैंग से हेड ऑन फाइट करने को देखता है। सूरो भी थोड़ा चिंतित हो जाती है। बस किंगजू इस समय शांत थी, हल्का सा ये भी बीच बीच में अपने दांत को पीस रही थी। दोनों के अटैक अब एक दूसरे से टकराते हैं। ऐसा लग रहा था मानो पूरा दुनिया ही इस समय कांप रहा हो। अब वहां पर ब्राइट लाइट चमक रही थी तो लोग वहीं पर देख रहे थे। कुछ शॉक वेव्स फैलते कि क्या होने वाला इस बैटल का। अब वो जो डेविल फिस्ट था वो धीरे धीरे गायब होने लगता है। बची कुछ डेमोनिक की लाइट पर लिंगडोंग अपने इस अटैक को और ज्यादा प्रेशर के साथ दे मारता है। उधर वो डेविल फिगर यानी लू फैंग कहता है, बस इतनी एबिलिटी के साथ तुम तीनों सेक्ट मास्टर से फाइट करना चाहते हो। लिंगडोंग कहता है, तुम जल्दी ही खुश हो रहे हो। अब इसका लिक्विड हैंड तो था, पर इस समय दो एंशिएंट सिंबल्स यहाँ पर प्रकट होते हैं और इसका ये जो ब्लैक लाइटनिंग अटैक था इस समय एक्सप्लोड कर जाता है। और इस समय लिंगडोंग थोड़ा पीछे हट जाता है। लू फैंग का जो डिफेंस वो लाइटनिंग एरे वाला वो इस समय ब्रेक कर चुका था। लू फैंग चौंक जाता है, इसने अभी अपना पूरा पावर यूज किया था, पर लिंगडोंग इसका डिफेंस को तोड़ दिया था। अब लिंगडोंग इसे मौका देना नहीं चाहता था, ये गायब होता है और एक पावरफुल पंच सेम अटैक बनाकर यानी लिक्विड ब्लैक लाइटनिंग अटैक ये इस पर दे मारता है। और ये अटैक इतना खतरनाक कि सीधा लू फैंग इसके चेस्ट पर लिंगडोंग एक होल कर देता है और उसका चेहरा इस समय पीला पड़ चुका था और डर भी लगा था इसे। अब इसको समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा कैसे संभव है, क्योंकि लू फैंग हल्का सा रिइंकार्नेशन रिपल टच कर चुका था। ये कैसे एक समसारा लेवल के बंदे से हार सकता है? फाइट तो अभी शुरू हुआ है और ये इस लेवल पर इतना जल्दी हार गया। सूर वो तो खुश हो चुकी थी कि बिग ब्रदर लिंगडोंग जीत चुके हैं, क्योंकि इनको मालूम था कि जो प्योरिटी पैलेस की हेडमास्टर थी उन्हें इसी बंदे ने इंजर्ड किया था या एक तरह से आप कह सकते हो मार दिया था। युवान गेट के जो कुछ एल्डर्स थे वो फर्स्ट एल्डर को संभालते हैं कि आप ठीक हो। लू फैंग फिर से कहते हैं, बचे हुए डिसाइपल प्योरिटी पैलेस को खत्म करो और तुम तीनों एल्डर्स मेरे साथ मिलकर इस बच्चे को हम रोकते हैं। सब इनकी बात मान लेते हैं। किंगजू देखती है कि इसकी तरफ डिसाइपल्स बढ़ रहे थे, इसका भी चेहरे पर एक फ्रॉस्टी लुक आता है और ये अभी कुछ बोलने ही वाली थी तभी लिंगडोंग बोलता है, युवान गेट के डिसाइपल्स को मार दो, इनके अंदर डेमोनिक की है। और तभी अचानक प्योरिटी पैलेस के सामने कुछ एक डिसाइपल्स प्रकट होते हैं और इनके औरास को फील कर सूर वो भी हैरान हो जाती है। ये लोग काफी पावरफुल थे। किंगजू भी कहती है, इनमें से तो मैं बहुतों को जानती भी नहीं हूँ, डाओसेक्ट के कुछ डिसाइपल्स को तो मैं पहचान रही हूँ पर कुछ को बिल्कुल नहीं। सूर वो समझ जाती ये बिग ब्रदर लिंगडोंग के साथ आए हुए लोग हैं। इनमें से लिटिल मार्टिन, जूली और बाकी लोग थे। लू फैंग जब इन लोगों को देखता है तो उसका भी चेहरा बदल जाता है। अब बाकी एल्डर्स फर्स्ट एल्डर लू फैंग से कहते हैं, हमें क्या करना चाहिए? लू फैंग भी अब कहते हैं, भागो यहाँ से। अब जाते जाते लू फैंग कहता है, लिंगडोंग तुम वेट करो, तीनों सेक्ट मास्टर तुम्हें कभी नहीं छोड़ेंगे और पिछले बार जैसा ही तुम भागने पर मजबूर हो जाओगे। लिंगडोंग कहता है, अब तुम आ ही गए हो तो जा कहाँ रहे हो? लू फैंग सुनता नहीं है, अब ये भागने लगता है।
पलट करके। पर तभी ये फील करता है कि इसके आसपास का जो स्पेस है वो अचानक से ठंडा होने लगा, जबकि ये लिंगडोंग से दस हजार फीट की दूरी पर था। और तभी इसकी नजर पड़ती एक डेलिकेट फिगर पर जो कि एक पाइन ट्री पर खड़ी थी, एक माउंटेन पर, और उसके बाल नीले रंग के थे। ये देखते ही पहचान जाता है ये तो डाओ सेक्ट की यिंग हुआन हुआन है, क्योंकि इसे मालूम था ये इससे फाइट कर भी चुका था। हुआन वान तुरंत ही यहाँ पर एक आइस सी वॉल बना देती और पूरे जो भी डिसाइपल्स इनको ये घेर लेती है। इन चारों एल्डर्स को हुआन वान अपने डिफेंस में फंसा लेती है। लिंगडोंग इनके सामने प्रकट होता है और तुरंत ही इसके हाथों में एक छोटा सा टैबलेट आता है। ये था इसका ग्रेट डेसोलेट टैबलेट। टैबलेट जो था वो एक्सपैंड होता है और इसमें से एंशिएंट रिपल्स बाहर निकलते हैं और तुरंत ही इनके बॉडी में जो डेमोनिक की था अपने आप गायब होने लगता है। तभी इस समय लू फेंग अब चीखने लगता है, सेक्ट मास्टर हमारी रक्षा करिए। जैसे ये चिल्लाता है पूरा जो स्पेस था इसमें स्टॉर्ट होने लगता है और आसमान में से एक सिल्वर हैंड काफी बड़ा सा बाहर निकलता है और ये जो आइस वॉल का लेयर था इसे तोड़ते हुए ये लू फेंग के ग्रुप को उठा लेता है। लिंगडोंग ऊपर की तरफ देखता है और कहता है old dogs of Yuan gate, तो तुम फाइनली आ ही गया। पर लिंगडोंग फिर भी अपने डेजोलेट टैबलेट को एक्सपैंड करता है। वो जो सिल्वर लार्ज हैंड आ रहा था उससे ये उस पर ये इस डेजोलेट टैबलेट से अटैक कर देता है। सिल्वर हैंड जो कि पहले लू फेंग की तरफ बढ़ रहा था, अब ये लिंगडोंग के अटैक को देखकर इसकी तरफ बढ़ता है और टैबलेट से आके टकराता है और इस कोलिजन से वॉयलेंट एनर्जी काफी दूर तक फैलती है। लू फेंग क्योंकि इसके काफी करीब था इनका ग्रुप, तो ये खून की उल्टी करने लगते हैं। अब ये जो भी सिल्वर हैंड था ये इस अटैक को यानी ग्रेट डेजोलेट टैबलेट को भी संभाल लेता है। अब लिंगडोंग इस समय इस बैटल में फंसा हुआ था, तभी एक ice phoenix devil suppressing lock attack, मतलब एक आइस फिनिक्स इस सिल्वर हैंड की तरफ बढ़ता है। सिल्वर हैंड जो कि काफी पावरफुल था आइस फिनिक्स के कोल्ड ऑरा के कारण अब ये सप्रेस होने लगता है और डेजोलेट टैबलेट तो था ही पहले, तो दोनों मिलकर इसे सप्रेस करने लगते हैं। अब ये सिल्वर हैंड फाइनली डिसअपियर हो जाता है। लिंगडोंग को एक चीज समझ में नहीं आता, ये सिल्वर हैंड अचानक से गायब कैसे हो गया और एक मिस्टीरियस तरीके से। फर्स्ट एल्डर जूली वगैरह भी इस चीज को देख रहे थे और ये भी काफी सरप्राइज होते हैं। हुआन हुआन पीछे से कहती है कि लिंगडोंग सावधान रहो, ये अपने आइस वॉल को फिर से एक शेप दे रही थी, तभी यहाँ का स्पेस फिर से डिस्टॉर्ट होता है और एक सिल्वर हैंड अचानक से लिंगडोंग की तरफ अटैक कर देता है और जो आइस वॉल था उसे ये तोड़ देता है। पर इतना समय लिंगडोंग के लिए काफी था, ये इस अटैक को डॉज कर लेता है। सिल्वर हैंड फिर से गायब हो जाता है। अब ऐसा हो रहा था ये जो भी पावर लिंगडोंग फील करता था, पर जैसे ये हैंड गायब होता था ऐसा लग रहा था ये पावर यहाँ पर है ही नहीं। हुआन वान को भी नहीं समझ में आ रहा था। लिंगडोंग कहता है हुआन वान तुम थोड़ा ध्यान दो, मैं अभी इस बंदे को भी सबक सिखाता हूँ। अब लिंगडोंग एक प्लान करता है, सीधा लू फेंग के ग्रुप पर यह अटैक कर देता है। लू फेंग का ग्रुप अब भागने लगता है और इस समय लिंगडोंग की बॉडी से एक व्हाइट लाइट बाहर निकलती है और इन चारों को घेर लेती है। इनके में अंदर बचा हुआ डेमोनिक ऑरा भी अब गायब होने लगता है। इनका चेहरा पेल पड़ चुका था क्योंकि ये पहले से ही इंजर्ड थे। अब लिंगडोंग इन पर मर्सी दिखाना नहीं चाहता था। ये फिर से डेजोलेट टैबलेट बाहर निकलता है और उसमें से एक एंशिएंट लाइट बाहर इनकी तरफ निकलती है। तभी फिर से स्पेस एक बार डिस्टॉर्ट होता है, जैसे ये डेजोलेट टैबलेट इन्हें निगलने वाला था। लिंगडोंग तुरंत ही ग्रेट डेजोलेट टैबलेट के पास प्रकट होता है और इस समय इसके बॉडी से गोल्ड पर्पलिश लाइट बाहर निकलती है और कई सारे गोल्डन टैटूज ये बनाता है। और इस बार इसने तीन हजार गोल्डन टैटूज बनाए थे और एक दस हजार फीट ये ड्रैगन क्लॉ अटैक बनाकर जहां पर वो स्पेस फट रहा था उसकी तरफ ये अटैक बढ़ा देता है। सिल्वर हैंड वहां से बाहर निकलता है और इसके अटैक से टकराता है और इस बार सिल्वर हैंड मजबूर था पीछे हटने पर और इसके अंदर में जो सिल्वर ग्लो था वो भी थोड़ा डिम हो जाता है। पहली बार सिल्वर हैंड में भी डैमेज हो गया था। लिंगडोंग कहता है तो उन तीन कुत्तों में से तुम कौन से वाले हो? अब वहां से भी एक आवाज आती है कि तुम सच में काफी ट्रबलसम हो, मुझे लगा था कि तुम परेशानी क्रिएट करोगे पर इतना ज्यादा ऐसा नहीं लगा था। लिंगडोंग कहता है क्योंकि तुम अपनी ओरिजिनल बॉडी के साथ यहाँ आ नहीं रहे हो तो मैं इन चारों को मार देता हूँ। वन वन भी यहाँ पर कई सारे आइस चेन्स बनाती है और लू फेंग के ग्रुप पर अटैक कर देती है। वन वन इन चारों को, क्योंकि इसके जो आइस चेन्स थे उस पर कुछ एंशिएंट सिंबल थे तो इनको ये सील कर देती है। जूली लिटिल मार्टिन अब लिंगडोंग के पास आ चुके थे, पर लिंगडोंग जब इस सिल्वर हैंड से फाइट कर रहा था तो उस पर जो कुछ एंशिएंट सिंबल बने हुए थे इसे ये अब अपने दिमाग में सोच रहा था। सिल्वर हैंड फिर से प्रकट होता है और इस पर अटैक करने लगता है। अब इस बार लिंगडोंग अपने अटैक को इसकी तरफ भेजता नहीं बल्कि सीधा उस सिल्वर हैंड के सामने प्रकट होता है और इसके पाम डिवोरिंग पावर और लाइटनिंग पावर एक साथ चमकते हैं और जो बचा खुचा इस सिल्वर हैंड का मिस्टीरियस पावर था ये इसे डिस्ट्रॉय करने को देखता है। और इस बार इसका अटैक इतना खतरनाक था कि सिल्वर हैंड पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है और इस समय स्पेस में एक इंसान को देख लेता है, हालांकि पूरी तरह से नहीं। अब ये जो भी बंदा था लिंगडोंग से कहता है वेट करो, हम जरूर तुमसे फाइट करेंगे, और ये बंदा अब यहाँ से गायब हो जाता है। वन वन इससे पूछती है तुमने फील किया ना? लिंगडोंग कहता है हाँ मुझे इतना तो समझ में आया, वो किसी एंसेस्ट्रल सिंबल के पावर को यूज कर रहा है। वन वन कहती है हाँ मुझे भी ऐसा लगा, और ये कहती है मेरे हिसाब से अगर मेरा गेस सही है तो इस बंदे के पास सबसे खतरनाक वाला एंसेस्ट्रल सिंबल यानी कि स्पेशियल एंसेस्ट्रल सिंबल है। लिंगडोंग कहता है स्पेशियल मतलब आप इसका यूज करके एक जगह से दूसरे जगह कभी भी बिना मतलब पलक झपकते ही ट्रैवल कर सकते हो। पर लिंगडोंग एक चीज फील किया था, अगर एक पीक लेवल का भी रिइंकार्नेशन एक्सपर्ट हो तो ये जो भी बंदा इससे फाइट करना थोड़ा मुश्किल तो जाएगा। हुआन वान को भी नहीं पता था कि कब से युवान गेट के पास स्पेशियल एंसेस्ट्रल सिंबल आ गया। पर लिंगडोंग कहता है कुछ भी हो, इन्हें हराने के बाद मैं उस स्पेशियल एंसेस्ट्रल सिंबल को ले लूंगा, इन लोगों के हाथ में ये सही नहीं है। हुआन वान अब अपनी आईसी ब्लूज आईज से उस तरफ देखती है, यानी कि किंगजू की तरफ। लिंगडोंग इसके इशारों को यानी आंखों को पढ़ लेता है पर कुछ बोलता नहीं, क्योंकि इन तीनों के बीच में थोड़ा एक अलग ही रिलेशन था। हालांकि हुआन वान के साथ इसका रिलेशन हमेशा से अच्छा था, पर किंगजू के साथ वाला रिलेशन इसने कभी हुआन वान को बताया नहीं था। और दोनों लड़कियां थोड़ी हॉटी थी, कहने का मतलब कि ये अपने पति को किसी से शेयर नहीं करना चाहती थी। अब लिंगडोंग को मालूम था कि फिलहाल ये कुछ नहीं कर सकता, ये किंगजू को शुरू से ही हासिल करना चाहता था। और हुआन वान तो ऐसा लगता था इसके रोज का दिनचर्या बन चुकी हो, क्योंकि दोनों ने एक दूसरे के साथ काफी समय बिताया था और कई सारे लाइफ और डेथ बैटल्स एक साथ लड़े थे, जिसके वजह से ये काफी क्लोज आ गए थे। और दोनों की खासियत थी, जहां किंगजू प्योरिटी पैलेस की सबसे आउटस्टैंडिंग डिसाइपल थी, तो वहीं हुआन वान आइस मास्टर की रिइंकार्नेटर, जो कि जितने एंशिएंट मास्टर्स थे उनमें सबसे ज्यादा पावरफुल और अगला सिंबल एंसेस्टर बनने की सबसे योग्य महिला। ये लिंगडोंग के लिए सब बड़ा सिर दर्द बनने वाला था। बचे हुए युवान गेट के डिसाइपल्स को भी यहाँ पर मार दिया जाता है। सूरवो अब काफी ज्यादा एक्साइटेड थी। लिंगडोंग भी अब इनकी तरफ बढ़ता है। हुआन वान थोड़ा सा हेजिटेट करती है पर ये लिंगडोंग को फॉलो करती है। सुरुओ से इसकी बात होती है। नाइन प्योरिटी पैलेस के जो भी डिसाइपल्स थे वो लिंगडोंग को एक रेस्पेक्ट के साथ देख रहे थे, नहीं तो अगर आज लिंगडोंग नहीं होता तो इनका प्योरिटी पैलेस बस इतिहास में रह जाता। और किंगजू जो कि सूरुओ के जस्ट बाजू में थी, वो भी उसकी नजरें एक क्षण के लिए हुआन वान से मिलती है। ऐसा लग रहा था इस समय हवा ही समय ही रुक गया हो जब दोनों लेडीज एक दूसरों की आंखों में देखती हैं। जहां हुआन इसके आसपास कोल्ड ऑरा रहती थी, वहीं किंगजू अंदर से काफी कोल्ड थी। ऐसा लग रहा था पूरी दुनिया बस इनको इनको देखकर ही गिर जाए। प्योरिटी पैलेस के डिसाइपल्स भी अब लिंगडोंग की तरफ देखते, क्योंकि लिंगडोंग बीच में था, इधर एक लड़की उधर दूसरी लड़की, और उसकी हालत बकरे की जैसी। और grandpa Martin as usual Lingdong के हल्के से मजे लेते हैं। किंगजू और वन वन फाइनली थोड़ा शांत हो जाती है। अब लिंगडोंग इससे पूछता है कि पैलेस मास्टर, तो ये बताती वो मर चुकी है। किंगजू इसे फिर से थैंक्स बोलती है और डाओ सेक्ट के डिसाइपल्स को, जूली वगैरह भी यहाँ पर थे, इससे बोलते हैं कि थैंक्स की कोई जरूरत नहीं। और जूली कहते हैं कि तुम यंगर जनरेशन बात करो, और ये यहाँ से निकल जाते डाओ सेक्ट की तरफ। वन वन अपनी आईसी ब्लू आंखों से लिंगडोंग को एक लुक देती है और किंगजू को एक स्माइल, और उसके बाद ही एक हाथ बढ़ा के उसकी तरफ हाथ मिलाती है और कहती मेरा नाम यिंग हुआन वान है डाओ सेक्ट से, और ये कहती हम शायद पहले मिल चुके हैं। किंगजू भी हाँ में सर हिलाती और दोनों एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं। इसके बाद हुआन वान कहती अब मैं जा रही हूँ, तुम लोग थोड़े बातें करो। और ये कहती है कि जब तुम्हारा भी काम हो जाए तो डाओ सेक्ट आ जाना, मैं तुम्हारा वेट करूंगी। इतना बोलने के बाद ये गायब हो जाती है। किंगजू इसकी तरफ देखती है और लिंगडोंग से कहती है लगता है मिस वन वन तुम्हारा काफी ख्याल रखती है। अब लिंगडोंग इससे पूछता है कि तुम यान अंपायर गई थी मम्मी से मिलने? किंगजू नॉर्मल होके बोलती हाँ मैं कुछ काम से वहां पर गई थी तो तुम्हारे पेरेंट्स से भी मिल लिया। किंगजू झूठ बोल रही थी एकदम सफेद पर एकदम कॉन्फिडेंस के साथ। लिंगडोंग कहता है हाँ लेकिन मेरी मम्मी पूछ रही थी कि मैं तुम दोनों को कब लेके आ रहा हूँ। किंगजू इसे एक लुक देती है, इसके आईब्रोज थोड़े से सिकुड़ जाते हैं कि दोनों। किंगजू अब अपना मुंह हटा लेती है और इसे कहती है तुम तीन साल में काफी बदल चुके हो। लिंगडोंग कहता है क्योंकि मैं मुझे वापस आना था। फिर इनकी थोड़ी बातें होती है। किंगजू इससे कहती है कि तीन साल पहले भी तुम काफी स्ट्रांग थे। लिंगडोंग स्माइल करता है और कहता है इस बार मैं आ चुका हूँ तो पूरे जो काम बचे हुए हैं उन्हें खत्म करना है। किंगजू को समझ में नहीं आता, ये पूछती तुम्हारा प्लान क्या है? ये बोलता है तीन दिनों बाद युवान गेट से भयंकर बैटल, मतलब उन्हें समाप्त करना है। अब लिंगडोंग इससे कहता है तुम लोगों को भी डाओ सेक्ट चल जाना चाहिए क्योंकि युवान गेट वाले कभी भी तुम्हारे पर स्नीक अटैक कर सकते हैं। ये कहती है फिर डाओ सेक्ट पर थोड़ा प्रेशर आएगा। इतना बोलने के लिंगडोंग एक पहाड़ी पर आके बैठ जाता। इसके बगल में वान वान बैठी थी, वो इससे पूछती है तो तुमने उससे कहा कि डाओ सेक्ट चलने के लिए? लिंगडोंग कहता है हाँ, तुम्हें कोई दिक्कत है क्या? वन वन कहती नहीं मुझे अच्छा लगा क्योंकि ये लोग पहले से काफी मैस में है और इस चीज को मैं झेल चुकी हूँ, सही रहेगा अगर ये लोग हमारे साथ रहेंगे फिलहाल। फिर इनकी बातें होती हैं कि मैं तुम्हें कितना मिस कर रही थी। लिंगडोंग भी समझ रहा था ये लड़की एक प्रिंसेस थी और अभी इस समय काफी बर्डन उठा रही है। लिंगडोंग कहता है मतलब तुम्हारे पर प्रेशर काफी बढ़ चुका है।
वन वन कहती है, अब मुझे तो आदत हो गई है। लिंग डोंग इसके सर पर अपने हाथ फेरता है और वन वन इसे कहती है, तुम जो भी करो मैं तुम्हें हमेशा सपोर्ट करूंगा। इधर किंगजू अपने डिसाइपल्स को यहाँ पर जो भी कचरे वगैरह गिरे थे उन्हें साफ करने को बोल दी थी। और जब ये लिंगडोंग और वन वन को एक साथ देखती है तो थोड़ा सा अनईजी फील करती है और इसके पीछे से सूरुओ बोलती, लगता है इस बार आपको बहुत बड़ा कॉम्पिटिटर मिल गया है। किंगजू सूरुओ की तरफ देखती और इसे एक लुक देती है। उसके बाद कहती है, हुआन वन ने जो लिंगडोंग के लिए किया था उस टाइम यूनिक डेविल रीजन में, वो तो मैं भी नहीं कर सकती। पर सूरुओ कहती है, आप दोनों थोड़े अलग हो, आप दोनों को दोनों का मतलब प्यार दिखाने का तरीका थोड़ा अलग है। मुझे मालूम है आप बिग ब्रदर लिंगडोंग को हमेशा सोचती हो पर जताती नहीं हो, तभी तो आप यान अंपायर जाती थी। सुरुओ कहती है, मुझे मालूम है आप अपने दिल के आसपास एक बर्फ की सिल्ली रख चुकी हो, पर शायद ये बर्फ का सिल्ली आज नहीं तो कल गल ही जाएगा। सुरुओ की बात सुनकर किंगजू जो कि काफी काम रहती थी, इसका भी चेहरा ब्लश करने लगता है और ये कहती है, छोटी बच्ची तुम्हें ये सब चीजें किसने सिखा दिया, जाओ काम करो। सुरुओ स्माइल करती है और यहाँ से भाग जाती है। फाइनली ये जो क्लिनजिंग थी आधा दिन में हो जाता है। अब लिंगडोंग वगैरह भी यहाँ से डाओ सेक्ट के लिए निकल जाते हैं। इधर सीन शिफ्ट होता है। डाओ सेक्ट में मेन हॉल में यिंग जुआनजी वगैरह को दिखाया जाता है। लिंगडोंग भी यहाँ पर आ चुका था और इनके डिस्कशन चल रहे थे और ये बता रहा था कि ये युवान गेट वाले काफी कनिंग है। वन वन भी यहाँ पर बैठी थी कि इस बार हम युवान गेट को हराएंगे, खास करके यीमोज ये देश के लिए मतलब इस दुनिया के लिए एक बड़ा प्रॉब्लम बन सकते हैं। शायद डेविल प्रिजन युवान गेट को सपोर्ट कर रहा है। अब क्योंकि यहाँ पर प्योरिटी पैलेस वाले भी आ चुके थे तो किंगजू भी यहाँ पर बैठी थी और शांति से इनकी बातें सुन रही थी। और किंगजू फाइनली बोलती है कि एल्डर यिंग जुआन जी शायद इस बैटल के बाद युवान गेट खत्म भी हो जाए। और किंगजू अब कुछ इन्फॉर्मेशन देना सबको शुरू करती है। ये जो बैटल शुरू किया था युवान गेट ने पूरे ईस्टर्न जुआन रीजन में, इसमें कई सुपर सेक्ट मारे गए और उनके कुछ पावरफुल योद्धा बच के भाग गए थे और वो लोग भी इस समय चाहते होंगे कि युवान गेट को खत्म करे तो हम उनका हेल्प ले सकते हैं। यिंग जुआन जी इसकी बात से सहमत थे और लिंगडोंग से पूछते हैं, तुम्हें क्या लगता है? लिंगडोंग भी स्माइल करता है और हाँ में सर हिला देता है। यिंग जुआनजी कहते हैं, पूरे ईस्टर्न जुआन रीजन में फैला दो कि जो भी लोग चाहते हैं युवान डिस्ट्रक्शन अलायंस में आना वो आ सकते हैं और तीन दिन बाद हम युवान गेट पर अटैक करेंगे। अब ये युवान गेट अलायंस जो बन रहा था, युवान डिस्ट्रक्शन अलायंस, इसका न्यूज चारों तरफ फैला दिया गया था और कई सारे एक्सपर्ट्स अब डाओ सेक्ट की तरफ बढ़ चुके थे, अपना जो इनके अंदर हेटरेट था युवान गेट को हराने का, उसके लिए। अब इस समय सीन शिफ्ट होता है और युवान गेट को दिखाया जाता है। युवान गेट पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं था, बस यहाँ पर दिख रहा था तो डेमोनिक ऑरा। और इन तीन सेक्ट मास्टर में से एक बोलता है, मैंने सुना है कि युवान गेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए डाओ सेक्ट ने युवान डिस्ट्रक्शन अलायंस बनाया। अब इन तीनों में से एक बोलता है कि मैं अभी लिंगडोंग से फाइट करके आ रहा हूँ, ये बंदा तीन साल में काफी पावरफुल हो चुका है। टियान युवान जी कहते हैं, काश हम उसे तीन साल पहले मार दिए होते तो ऐसा कुछ नहीं होता। रेन युवान जी भी इनकी बात से सहमत था और रेन युवान जी कहता है कि ये एंसेस्ट्रल सिंबल तो है मेरे पास, पर मैं अभी भी इसे पूरी तरह से कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ये मेरा मतलब बिलोंगिंग मेरा नहीं है, इस पर किसी और मार्क है। और इस समय एक दूर में ब्लैक फॉग के बीच में कैद बंदे को दिखाया जाता है जिसकी आंखों में सिल्वर लाइट था। टियान वानजी उस ब्लरी फिगर की तरफ देखता है और ये कहता है कोई नहीं, आने दो डाओ सेक्ट वालों को, इस बार मैं उन्हें एक बहुत अच्छा गिफ्ट दूंगा। अब इधर तीन दिन बीतने का समय आ चुका था। बहुत सारे लोग डाओ सेक्ट की तरफ बढ़ चुके थे, पर जब ये लोग आते हैं और डाओ सेक्ट की आर्मी को देखते हैं तो इन्हें विश्वास ही नहीं होता कि डाओ सेक्ट पहले से इतना ज्यादा पावरफुल हो चुका है। अब इन्हें पता भी चल गया था कि लिंग डोंग जब आया तो कई आर्मी को लेकर आया और इन्हें भी पता था ये वही बंदा है जिसे युवान गेट वालों ने एक बार मारने का कोशिश किया था और ये यहाँ से कैसे भी बच के भाग गया था। किसे क्या लगा था कि ये बंदा तीन सालों में इतना स्ट्रांग बन जाएगा? शायद जाओ टोंग के बाद ये वैसा दूसरा बंदा है, मे बी ये उसको भी सरपास कर चुका है। यिंग जुआन जी अब जो भी लोग आए हुए थे सबसे बातें कर कि जो मैटर चल रहा है सभी को मालूम है युवान गेट ने क्या किया। पर इस समय लिंगडोंग की नजर एक ग्रीन कलर कपड़े पहने बंदे पर जाती है। लिंगडोंग सेक्ट मास्टर से पूछता है कि मास्टर यिंग जुआन जी ये कौन है, क्योंकि इनकी ऑरा काफी पावरफुल थी और ये समसारा लेवल के बंदे दिख रहे थे और इनके पास स्वॉर्ड ऑरा था, यानी तलवार चलाते थे। हुआन वान बोलती है ये ब्लेड सेक्ट के सेक्ट मास्टर हैं मोजियान, क्योंकि ब्लेड सेक्ट पूरी तरह से अब खत्म हो चुका है। किंगजू भी बाकी लोगों से इसको इंट्रोड्यूस कराती जो कि समसारा लेवल पर थे और इनका सेक्ट अब तबाह हो चुका था। वन वन कहती है हमें ये जो सेक्ट है, हमने ये जो अलायंस बनाया है, इसे अच्छे से सबको अपना रोल समझाना पड़ेगा, नहीं तो फालतू में मिस कोऑर्डिनेशन के चक्कर में हम बैटल हार सकते हैं। अब लिंगडोंग समझ जाता है और आगे प्रकट होकर सबसे बातें करने लगता है। मोजियान वगैरह भी इसकी तरफ देखते हैं। अब ये बताता है कि युवान गेट काफी पावरफुल है तो हमको साथ मिलकर लड़ना पड़ेगा। ये कहता है हम युवान गेट से पूरा डेथ बैटल करने वाले हैं और क्या पता आप में कोई चुपचाप छिप कर आ गया हो युवान गेट की तरफ से। उसके बाद ये अपने ड्रैगन ऑरा को रिलीज करता है। लिंगडोंग काफी शातिर बंदा, ये ड्रैगन क्लॉ अटैक से जमीन को बीच से फाड़ देता है। इसके काम करने के तरीके थोड़े अलग थे यिंग जुआनजी से, जो कि एकदम रेस्पेक्ट देकर बात कर रहे थे। टाइगर डिवोरिंग आर्मी भी इस समय आगे बढ़ती। लिंगडोंग के पावर को देखकर ब्लेड सेक्ट के लोग हो या बाकी सेक्ट के, कि हम ब्रदर लिंगडोंग की हर बात मानेंगे। ग्रेट डेजोलेट पैलेस के भी एक सेक्ट मास्टर आए थे, वो भी इनकी बात से सहमत थे। अब धीरे धीरे सभी कहते थे हम जान की बाजी लगा दें पर युवान गेट को तबाह करेंगे। यिंग जुआन जी लिंगडोंग के इस कम्युनिकेशन को देखकर काफी खुश होते हैं और क्योंकि आज तीसरा दिन था तो लिंगडोंग कहता फिर अब हम युवान गेट की तरफ बढ़ते हैं। आज का ही वो दिन था जब युवान गेट से आखिरी बैटल ये लोग लड़ने वाले थे। तो भाइयों स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर सुबह एक नए Video के साथ। शुभ रात्रि।